Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे channel triple two tarot Hindi Urdu पे। और आज मैं रीडिंग करूँगी pickacard who is your hidden enemy, कौन है आपका दुश्मन, कौन है जो आप पे EVIL EYE PUT कर रहा है, कौन नहीं चाहता कि आप लाइफ में सक्सेसफुल हों, कौन नहीं चाहता कि आपको खुशियाँ मिलें, आपको सक्सेस मिले, आपको अबंडेंस मिले, आपको ट्रू लव मिले। कौन है जो आपका दुश्मन है? I would say नेवला, जो आपके नेवले हैं, स्नेक्स, ठीक है। कौन है जो आपको सक्सेसफुल नहीं देख सकता, कौन है जो आपको खुश नहीं देख सकता, कौन है जो आप पे EVIL EYE PUT कर रहा है, मतलब बुरी नज़र, हसद वाली नज़र आपको देख रहा है, ठीक है। कौन है जो नहीं चाहता कि आप ग्रो अप करो, ठीक है। सो, आज की रीडिंग ये है, who is your enemy, hidden enemy, who is putting the EVIL EYE on you, कौन, कौन नहीं चाहता, कौन है आपका छुपा हुआ दुश्मन, आपको पता है या नहीं पता, आज हम उसको फिगर इट आउट करेंगे, ठीक है। आज हम उसको ढूंढेंगे कि कौन है। I will definitely tell you about this person. So keep an open mind, this is a general reading, ये एक जनरल रीडिंग है। उस इंसान को जाके गले ना पड़ जाना और ना ही उसको साथ झगड़ा शुरू कर देना या उसको <laughs> उसको जाके जो है ना उसके साथ लड़ाई शुरू कर देना कि मैंने रीडिंग देखी थी तो उसमें निकला है, ठीक है। सो होश वाले नाखून लेना, बी रिस्पॉन्सिबल, बी सेंसिबल। सो आपको पता चल जाएगा कि कौन है, या शायद आपको ऑलरेडी पता है, आपके इंट्यूशंस आपको बता रहे हैं, तो आज आपको कंफर्म कर दिया जाएगा कि कौन है वो इंसान, ठीक है। As you know my style, I don't lie, I will not sugar coat anything, I will definitely tell you what is this. जो होगा मैं आपको बताऊंगी, बिलीव करें या ना करें वो आपकी अपनी मर्जी है। Like, share and subscribe this channel, hit the notification bell, ताकि जब भी इस चैनल पर रीडिंग अपलोड हो आप उस वक्त देखें और कोई रीडिंग मिस ना करें, ठीक है। और, uh, I will also want to tell you that I don't offer personal readings, so, uh, definitely I want to clear it कि अगर कोई आपको ऑफर करता है that this is me, no, this is not me, I don't offer personal readings, okay. So this is not my responsibility. अगर आप किसी को मेरा नाम लेके कोई आपको बताता है कि मैं रीडिंग, नो, मैं किसी से, मैं कोई बिल्कुल रीडिंग नहीं करती हूँ। This channel does not do personal reading, okay. So, uh, let's start from the cards. Option number 1, we have the knife, this chura, this churi, whatever. We have the number 2, eye, ठीक है। सो आप अपनी मर्जी से अपना एक पाइल चूज़ कर लो, 1 and 2, and we will see कौन है ये इंसान। हेलो Pile 1, जिन्होंने भी ये नाइफ वाला कार्ड चूज़ किया है, so let's figure it out together कि कौन है वो इंसान जो आप, अ, के लिए बुरी आइज़ रखता है, ठीक है। कौन है वो इंसान, क्या आप उसको जानते हो या आज हम उसको जानने की कोशिश करेंगे। So let's see from this Lenormand deck, let's see कौन है ये इंसान, क्या आप इसको जानते हो या let's see कौन है ये लड़की या लड़का या जो भी ये इंसान है, औरत या आदमी आपकी लाइफ में जो आपका छुपा हुआ दुश्मन है, जो आप पे EVIL EYE रखता है, जो नहीं चाहता कि आप लाइफ में सक्सेस हो। So we have number 24, this, this swans. We also have the 15, this, this, um, This bear. So definitely ये मुझे यहाँ तक नज़र आ रहा है फीमेल एनर्जी है, she is the female, um, औरत हो सकती हैं, ठीक है, फीमेल है, लड़की है या फीमेल है। अ, अगर ये मैरिड है तो इसके दो बच्चे हैं या इसके ट्विन बच्चे भी हो सकते हैं, ठीक है, इस औरत के। She is very healthy, you know, अगर ये लड़की है तो, अ, या औरत है तो definitely healthy, okay, and she has a white skin, मतलब not a tan और black skin, she, she has a white skin, okay. Uh, we have number 29 reverse, so this card, and then we have this, this 12 nest, okay. So definitely ये आपके घर की औरत है, काफ़ी सारे लोगों के लिए घर की औरत है या घर का आदमी है। We have the house, this is bear, this is house, this is mother. So काफ़ी सारे लोगों के लिए ये आपकी स्टेप मदर है। अगर आपकी सौतेली माँ है तो ये वो औरत है, ठीक है, योर स्टेप मदर। Um, लेकिन मुझे यहाँ पे ये भी नज़र आ रहा है कि कौन है जो आप पे EVIL EYE रखे हुए है। अगर <clears throat> आप किसी से लव करते हो, अगर आपको लगता है कि वो आपका सोलमेट है या आपका ट्विन फ्लेम है जिससे आपको लव है, क्योंकि यहाँ पे टू स्वैन्स हैं, उस इंसान की मदर आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। उस घर में औरत है एक जो वो आपको बिल्कुल पसंद नहीं करती, स्पेशली उस इंसान की मदर। और अगर मदर नहीं है तो उनकी sister, definitely they don't like you, they, they are your hidden enemies. तो वो आपके पार्टनर के जो है ना कान भरते रहते हैं। और अगर आप मैरिड हो तो ये आपकी सास हो सकती है, because I am seeing mother. फिर एक और कार्ड है यहाँ पे, आप देख सकते हो कि इस इंसान की ये एनर्जी है यहाँ पे। सो ये हो तो सकता है कि वो मेल हो, ठीक है, लड़का है, मेल है, लेकिन उसके अंदर फेमिनिन एनर्जी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो हो सकता है उसको ड्रेसिंग करना, एसेसरीज पहनना, ठीक है, <clears throat> मेकअप करना, लड़कियों की तरह बातें करना, like you know very feminine energy. तो ये वो इंसान भी हो सकता है। ये इंसान बज़ाहिर तो आपका दोस्त बनता है या आपके फ्रेंड जोन में होगा, फैमिली में होगा, या कहीं पे भी इस इंसान को आप जानते हो, लेकिन ये रिवर्स है। तो इसका मतलब इस इंसान की इंटेंशंस आपके लिए सही नहीं है। ये इंसान बिल्कुल भी, आम, आपको, इस इंसान की इंटेंशंस आपकी तरफ सही नहीं है, ठीक नहीं है, because we have reverse card. So हो सकता है काफ़ी ज़्यादा चीज़ मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि हो सकता है क्योंकि जिससे आप प्यार करते हो तो ये उसका गे फ्रेंड या लेस्बियन फ्रेंड हो सकती है जो नहीं चाहती कि आप दोनों की यूनियन हो, because we have this, this lover. So ये लवर है तो जिससे आप प्यार करते हो तो उसका फ्रेंड, उसका गे फ्रेंड या उसकी लेस्बियन फ्रेंड लड़की है तो, तो वो नहीं चाहते कि आप उ-, उसमें ऐसे ये फेमिनिन एनर्जी होगी। लेकिन यहाँ पे मुझे लड़का नज़र आ रहा है स्पेशली, तो वो नहीं चाहता कि आप अपने लवर के साथ हो या आपका फ्रेंड नहीं चाहता, अगर इस तरह की एनर्जी है। And we also have the mother energy, strong women energy. तो ये आपकी स्टेप मदर हो सकती हैं, उस आपके लवर की मदर हो सकती है। एंड वी आल्सो हैव कि हो सकता है आपकी स्टेप मदर अगर आपकी हैं तो, ठीक है।
और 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 यहाँ पे ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है कि विद this bear hair, ये इंसान डेफिनेटली आपकी फैमिली से है, ये औरत है, स्ट्रॉन्ग, ये औरत और ये मर्द। We also have this nest here. So काफ़ी सारे लोगों के लिए ये आपके बारे में गॉसिप्स करती है। इस औरत को बातें करने का बहुत शौक़ है, बातूनी होगी, बहुत तेज़ बोलना, जल्दी जल्दी बोलना, इस इंसान को, इस औरत को गॉसिप्स करना बहुत पसंद है। उस इंसान की सबसे बड़ी निशानी ये है जो आपको नहीं पसंद करता है। अगर मैं आपको हिंट दे रही हूँ तो ये जो लड़की है या औरत है या लड़का है, ये बातें बहुत करता है, गॉसिप बहुत पसंद है इसको, एक जगह से दूसरी जगह उठ के गॉसिप करना। और आल्सो पेट का हल्का, मतलब पेट में कोई चीज़ बात खड़ी नहीं होती तो ज़रूर कोई ना कोई सीक्रेट किसी का निकाल देना, तो ये उस इंसान की सबसे बड़ी निशानी है, ठीक है, जो आपको, जो आपका hidden enemy है, जो बिल्कुल भी आपको पसंद नहीं करता, जो चाहता है आप पे evil eye रखे हुए हैं और वो आपका बज़ाहिर तो आपका दोस्त है लेकिन या बनने की कोशिश करता है या शायद आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों के लिए ये आपका फ्रेंड है, मतलब जिसके साथ आपकी डेली बात होती है, because we have nesting chatting, so आपकी डेली बात होती है इस इंसान से, या आप डेली मिलते हो इस इंसान को। Let's see मज़ीद इस इंसान के बारे में। We have the marriage, okay. So काफ़ी सारे लोगों के लिए ये इंसान मैरिज है, मैरिड ऑलरेडी शादीशुदा है, और हो सकता है जैसे मैंने कहा अगर ये आपका लवर है तो ये औरत या ये लड़का नहीं चाहता कि आपकी शादी हो, और अगर आप शादीशुदा हैं, मैरिड इस, इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये आपकी सास या आपका, आपके घर में कोई ऐसा लोग हैं जो डेफिनेटली आपके बारे में इस तरह बातें करते हैं, जो आपके कपल के दरमियान, आप दोनों के पार्टनर, मतलब आपके हस्बैंड या वाइफ के दरमियान में लड़ाई करवाना चाहते हैं शादी में, ठीक है। वो चाहते हैं कि आप हमेशा एक दूसरे के you know गलत बातें करते हैं आप लोगों के बारे में या आपके रिलेशनशिप के बारे में। Gossip. We also have the change, ठीक है, it's came up reverse. So ये इंसान बिल्कुल भी चेंज नहीं होने वाले क्योंकि हमारे पास है चेंज। या मुझे लगता है कि ये वो इंसान है जो इसने आपको काफ़ी सारे लोगों के लिए आपको नहीं पता ये कौन है, क्योंकि इस इंसान ने अभी तक आपको अपना असली रूप नहीं दिखाया, ठीक है। या आपको लगता है कि ये इंसान की इंटेंशन आपके साथ सही है लेकिन नहीं है ऐसा। अगर ये लड़की है या लड़का है, लड़का भी है ना, इसको ज्यूल लड़का है, मुझे लग रहा है लड़का है लेकिन उसमें फेमिनिन एनर्जी ज़्यादा है, उसको मेकअप करना, लड़कियों की तरह चीज़ें पहनना, ज्वेलरी पसंद ना, इस तरह के कपड़े उसको पहनना पसंद है, ठीक है। कान में बाली हो सकती है, ठीक है, टैटू भी हो सकता है फेस पे या बॉडी पे लड़के का, मतलब लड़कियों वाली हरकतें करना अगर लड़का भी है तो। We have gift, या ये वो इंसान है जिसने आपको रिसेंटली कोई गिफ्ट दिया है, या आपको बहुत गिफ्ट देता है, या आप इसको बहुत गिफ्ट देते हो। या मुझे काफ़ी सारे लोगों के लिए ये भी लग रहा है कि ये वो है इंसान है जिसने शादी पे आपको गिफ्ट दिया था, अगर आपकी शादी हुई है तो आपको गिफ्ट दिया था इस इंसान ने।
Let's see we have the mature man. Okay, काफ़ी सारे लोगों के लिए ये आपके घर घर में ही, फैमिली में ही कोई मैच्योर मैन हो सकता है जो जिसको बिल्कुल भी आ, नहीं पसंद, आपका HIDDEN ENEMY हो सकता है। काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे यहाँ पे जैसे मैच्योर मैन है, हो सकता है कि क्योंकि यहाँ पे लाइब्रेरी है तो आपका टीचर भी हो सकता है जहाँ पे आप स्टडी करते हो, एजुकेशन हासिल करते हो, लेकिन ये आपका बॉस भी हो सकता है। अगर वर्क वाली जगह है तो एजुकेशन वाली जगह है तो आपका आपका टीचर या आपका boss. So now let's see from the tarot कि कौन है ये शख्स। अभी तक हमें इस इंसान के बारे में पता चल चुका है, but let's see. We have eight of swords, so Gemini, Libra, Aquarius. So मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी सारे लोगों को बिल्कुल नहीं पता ये कौन है, या बिल्कुल इस इंसान ने आपको अपना असली रूप नहीं दिखाया है, आपको नहीं पता ये कौन है, एट ऑफ सोर्ड्स। या आप इस इंसान पे बिल्कुल अंधाधुंध एतबार करते हो, ब्लाइंड हो, इस इंसान के सामने ब्लाइंड हो जाते हो, आपको समझ नहीं आती कि ये इंसान क्या चाहता है आपसे। फोर ऑफ कप्स, काफ़ी सारे लोगों के लिए ये वो इंसान हो सकता है जिसने आपको काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट किया है, आपको हर्ट किया है, आपको इग्नोर किया है, आपको रिजेक्ट किया है। काफ़ी सारे लोगों के लिए ये आपका क्रश या सोल या आपका लवर भी हो सकता है, ठीक है, जो नहीं चाहता। नाइट ऑफ पेंटिकल्स, या अगर ये वर्क वाली जगह है या एजुकेशन वाली जगह है तो ये इंसान, हम्म, इस इंसान के पास पैसे भी थोड़े हैं, मतलब इस इंसान की जॉब नहीं है, या इस इंसान ये JEALOUS होता है आपकी सक्सेस से अगर आप लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। ये इंसान ये इंसान अपनी लाइफ से बेजार है, ठीक है। विद एट ऑफ सोर्ड्स, ये इंसान डेफिनेटली इस ये ये इंसान एक विक्टिम है, लड़की है या लड़का, ये विक्टिम है। इस इस इंसान को लगता है कि इसकी लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं है, आपकी लाइफ में बहुत कुछ अच्छा चल रहा है, आपकी लाइफ में सब कुछ ठीक है, आपकी लाइफ में पैसा है, आपकी लाइफ में ब्लेसिंग्स हैं, और ये इस वजह से इंसान को ये ये इंसान इस वजह से आपको हेट करता है। रीज़न ये है, ये ये इंसान इसलिए आपको पसंद नहीं करता, या आप इस इंसान को लगता है कि आपकी लाइफ इससे ज़्यादा बेटर है, और इस इंसान की लाइफ बहुत स्लो मूव कर रही है। काफ़ी सारे लोगों के लिए इंसान सिंगल भी हो सकता है, और आप मैरिड हो तो इस इंसान को काफ़ी मतलब अच्छा नहीं लगता है कि आप मैरिड हो और ये सिंगल हैं, आपकी शादी हो गई मेरी नहीं हुई, इस तरह एनर्जी हो सकती है। या ये इंसान नहीं चाहता कि मैजिशियन, या ये इंसान बहुत ज़्यादा बातें करता है, इस इंसान की बात करने की बहुत जल्द आदत है। मैजिशियन, ये इंसान बातें बहुत ही अच्छी करता है कि इसकी इस इंसान की बातों में लड़की या लड़का जो भी है, इस इंसान की बातें हर कोई सुनता है, और ये इंसान बहुत ज़्यादा गपशप मारने वाला हो सकता है। गॉसिप करना इस इंसान को मैंने जैसे पहले कहा इसको बहुत पसंद है, ठीक है। फ़नी बातें करना, इधर उधर की बातें करना, गॉसिप्स करना इस इंसान की आदत है। ये वो इंसान है जो आपका हिडन दुश्मन है। द मैजिशियन का मतलब ये इंसान आपको भी चरा जाता है, मतलब इस इंसान को तरीका आता है कि किस तरह से आपको बात मनवानी है आपसे, या किस तरह से आपसे पैसे लेने हैं, किस तरह से आपसे बात मनवानी है, और किस तरह से आपसे काम निकलवाना है।
लास्ट कार्ड देख लेते हैं। We have king of swords. या ये इंसान बहुत चालाक है, बहुत चालाक। आ, हमारे पास जेमिनाई विर्गो है, Libra, Aquarius, earth sign, water sign, air sign, कोई भी साइन हो सकता है। लेकिन with the magician and king of swords, क्योंकि यहाँ पे सारे मेल कार्ड आ रहे हैं, यहाँ पे मैच्योर मैन है, ये भी मेल है, तो हो सकता है कि कोई मैस्कुलिन हो, ठीक है, मैस्कुलिन मेल इंसान हो सकता है, या एक से ज़्यादा मेल भी हो सकते हैं, ठीक है, एक से ज़्यादा मर्द या आदमी या लड़के हो सकते हैं। We have the magician. So ये इंसान बहुत चालाक है, किंग ऑफ सोर्ड्स, ये इंसान बहुत ही शार्प है, स्मार्ट है, ये इंसान बहुत एजुकेटेड है। ये मुझे ये वाला इंसान लग रहा है, ठीक है, ये टीचर हो सकता है, प्रोफेसर हो सकता है, बॉस हो सकता है, आपका पोजीशन पे हो सकता है ये इंसान। आ, इस इंसान की, ये इंसान डाइवोर्स भी हो सकता है, ठीक है, मतलब ये इंसान शादीशुदा नहीं है, डाइवोर्स है, जिसकी वजह से ये इंसान हमेशा उखड़ा रहता है, क्योंकि इसकी लव लाइफ नहीं है, इसकी इस, इस इंसान की लाइफ में औरत नहीं है, इस इंसान की लाइफ में कोई वाइफ नहीं है या कोई डेटिंग नहीं कर रहा है इस इंसान को, तो ये इंसान डाइवोर्स्ड है, सिंगल है, मैच्योर है, या इस इंसान ने कभी शादी नहीं की और इनकी एज इतनी गुजर गई, मतलब एज में बड़ा है ये इंसान, अगर लड़का है तो, या आदमी है, ठीक है, या इस इंसान को लगता है कि इसकी एज गुजरी जा रही है और इसकी लाइफ में कोई नहीं है, ये सिंगल है इंसान। काफ़ी सारे लोगों के लिए ये इंसान सिंगल है, ठीक है। आप ये आपकी वर्क वाली जगह हो सकती है, एजुकेशन वाली जगह भी हो सकती है, ठीक है, लेकिन फैमिली में भी हो सकता है ये इंसान इस तरह का पढ़ा लिखा और इस तरह की बातें करने वाला और स्मार्ट, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे लगता है ये वो इंसान है जिसका आपने रिश्ता रिजेक्ट किया, आपने प्रपोजल रिजेक्ट किया, ठीक है, और ये इंसान डेफिनेटली बिल्कुल भी, और आपकी शादी हो गई, तो ये आपका एक्स पार्टनर या आपकी फैमिली में से कोई हो सकता है जिसने आपके घर रिश्ता भेजा था और आपने इग्नोर, इग्नोर किया, आपने रिजेक्ट किया, और ये इंसान अभी तक आपके घर में या आपकी फैमिली में ये इस तरह के रिश्ते, मतलब गलत फहमियाँ पैदा करना चाहता है ताकि आप आ, अपने पार्टनर के साथ खुश ना रह सको, ताकि आपकी लाइफ आगे ना बढ़ सके, और इस तरह की बातें करना। और एक औरत भी है यहाँ पे, एक मर्द है और एक औरत है, जैसे मैंने आपको मर्द का और औरत का भी इस तरह बताया है। काफ़ी सारे लोगों को आपको पता ही नहीं है कि ये कौन है, क्योंकि ये इंसान आपके सामने कुछ बनता है और पीछे कुछ है। सो ये आपकी रीडिंग है। Like share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा ये कौन है इंसान। I will see you in the next video. Bye. Hello group number two, pile number two, जिन्होंने भी आई वाला कार्ड चूज़ किया है, सो लेट्स सी कि कौन है ये इंसान जो आपका दुश्मन है, छुपा हुआ दुश्मन है, जो आप पे, जिसको पसंद नहीं है कि आप लाइफ में मूव ऑन करो, आपकी सक्सेस से, आपकी लव लाइफ से, या आपसे JEALOUS होता है। कौन है ये इंसान जो आपको पसंद नहीं करता, आपसे JEALOUS होता है, EVIL EYE रखता है। तो आपने आई का कार्ड चूज़ किया है, तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं जो मुझे इंट्यूटिवली यहाँ पे नज़र आ रहा है, इस इंसान की आंखें बहुत प्रोमिनेंट हैं, इस इंसान की आंखें बहुत ही डार्क कलर की होंगी, जैसे ब्राउन है या ब्लैक कलर, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों की आलमंड आइज़ का शेप हो सकता है, ठीक है, आलमंड जैसे बादाम होता है ना, उस शेप का आंखें का कलर हो सक-, आंखें का स्टाइल हो सकता है, शेप हो सकती है, ठीक है, लड़की या लड़का। और दूसरी बात मुझे लगता है कि इंसान आप पे आंख रखे हुए है। इस इंसान को हमेशा।
आप पे आंख रखे हुए, ये देखना चाहता है इंसान कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। मतलब इस इंसान को हमेशा आपकी खबर होती है या ये आपकी खबर रखना चाहता है, आपको देखना चाहता है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। सो लेट्स सी, देखते हैं कि ये कौन है जिसकी <clears throat> जिसकी आंखें आप पे। We have number three ship. So number three बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है इस इंसान को लेके रिलेटेड। ओके, फिर हमारे पास है number nine rose bouquet reverse. Okay, फिर हमें देखना है number seventeen stork. Let's see, oh my god, ये पहली रीडिंग में भी आया था। Number twenty four this swan. Okay, so आपकी ये, ये आपका सोलमेट या ट्विन फ्लेम हो सकता है या आपका लवर हो सकता है जो आप पे नज़र रखे हुए है और JEALOUS भी है कि आप किससे बात कर रहे हो, पोजेसिव हो सकता है ये इंसान काफ़ी। लेकिन um, या सीक्रेट बुक नंबर ट्वेंटी सिक्स। सो इस इंसान की एज ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सिक्स, सेवनटीन, या आप दोनों के दरमियान एज गैप थ्री या नाइन या सिक्स ईयर का हो सकता है। वी हैव द बुक। काफ़ी सारे लोग ये आप जहाँ पे आप स्टडी करते हो, एजुकेशन में, लाइब्रेरी में कहीं जाते हो या ये वहाँ पे वो नज़र है, ये इंसान आप पे नज़र रखे हुए है। काफ़ी सारे लोगों के लिए ये वो इंसान है जो आपसे JEALOUS होता है क्योंकि आप हमेशा अच्छे नंबर लेते हो, मार्क्स लेते हो, आपको पोजीशन मिलती है स्टडी में, एजुकेशन में, या आपकी एजुकेशन से JEALOUS है, ठीक है, स्टडी वाली जगह पे हो सकती है, लेकिन घर में कोई भी हो सकता है ये, ठीक है, जो आपकी आपके ग्रेड से, आपकी एजुकेशन से, आपकी स्टडी से बहुत JEALOUS है। और काफ़ी सारे लोगों को ये लगता है कि आप बहुत ये ये इंसान इसलिए आपसे JEALOUS है क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा विजडम है, नॉलेज है, आप एक सीक्रेट बुक की तरह, और ये इंसान आपके सारे सीक्रेट्स देखना चाहता है कि आपका सीक्रेट क्या है। इस इंसान को आपका सीक्रेट जानना है, ठीक है। ये इंसान आपके सीक्रेट को हमेशा ढूंढने की कोशिश करता है कि आपका सीक्रेट क्या है ताकि वो उसको इस्तेमाल कर सके। So we have the ship. So काफ़ी सारे लोगों के लिए ये इंसान बिल्कुल भी आप जहाँ रहते हो वहाँ पे है ही नहीं, ठीक है। ये इंसान आपसे दूर रहता है, आउट ऑफ सिटी, कंट्री या स्टेट। हो सकता है ये इंसान वाटर वाले एरिया पे ज़्यादा नियर रहता हो, यहाँ पे कंट्री, डिफरेंट कंट्री भी हो सकता है, इंटरनेट पे भी, भी हो सकता है ये इंसान जो आपको देखना चाहता है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। um, लेकिन ज़्यादातर जैसे ये वो इंसान आपसे दूर है, ठीक है। um, ज़्यादातर मुझे लगता है कि ये इंसान उस जगह पे रहता है जहाँ पे um, पहाड़ी इलाका है जैसे, ठीक है, पहाड़ी इलाका है जैसे माउंटेन्स हैं, हिल्स हैं, इस तरह की जगह, ठीक है। जहाँ पे ये इंसान रहता है तो काफ़ी कोल्ड वेदर हो सकता है, या ये इंसान शिप्स पे वर्क करता है, ठीक है, जहाँ पे शिप्स पे हो सकता है ये इंसान, इस इंसान की job water near the water या नियर द माउंटेन्स हो सकती है, ठीक है, इस तरह की जॉब हो सकती है इस इंसान की। फिर हमारे पास है बुके रिवर्स। ये वो इंसान है जिसको आपने लव लेटर रिजेक्ट किया, लव ऑफर या प्रपोजल रिजेक्ट किया, या आपने इस इंसान को ऑफ़र नहीं किया लव। ये इंसान चाहता है कि आप इसको ल-, मतलब आप इससे रोमांस करो, आप इससे लव करो, लेकिन आपने रिजेक्ट किया, या आपने ऑलरेडी इस इंसान को रिजेक्ट कर चुके हैं, ठीक है। ये वो इंसान है जिसको आपने रिजेक्ट किया, जिसकी लव ऑफ़र को या प्रपोजल को आपने रिजेक्ट किया, या उसने आपका रिजेक्ट किया, ठीक है, लेकिन डेफिनेटली रिजेक्शन है यहाँ पे। We also have the star. ये वो इंसान है जो काफ़ी लकी है। आ, इस इंसान की हाइट लंबी हो सकती है, ठीक है। इस इंसान की गर्दन स्पेशली बहुत लंबी होगी, will like a Stark, इंसान की लंबी गर्दन होगी, ठीक है। हाइट में लंबा है ये, आपसे बड़ा हो सकता है, लंबा हो सकता है, लड़की लंबी हो सकती है, ठीक है। हाइट में आपसे बड़ी है, स्पेशली व्यूअर से, ठीक है। um, फिर हमारे पास है, um, नंबर 24 विद दिस, um, swans. सो ये आपका सोलमेट या ट्विन फ्लेम हो सकता है, जैसे मैंने कहा, या ये इंसान आपके साथ लव अफेयर रखना चाहता था क्योंकि इसने प्रपोज़ किया या आपने प्रपोज़ किया, लेकिन आप दोनों की लक नहीं चली, आपकी लक नहीं चली या इस इंसान की लक नहीं चली, तो ये इंसान इसलिए आपसे JEALOUS है कि आप किसी और को जाके चूज़ कर लोगे या आप ऑलरेडी किसी और के साथ डेट कर रहे हो। काफ़ी सारे लोगों के लिए आपका एक्स हो सकता है, मुझे एक्स नज़र आ रहा है, क्योंकि हो सकता है आपने इस इंसान से बात करना छोड़ दिया, ठीक है। ये, ये लव का मामला लग रहा है मुझे यहाँ पे, लव या फ्रेंडशिप। काफ़ी सारे लोगों के लिए ये वो इंसान हो सकता है कि फ्रेंडशिप इन्वॉल्व है, थर्ड पार्टी, मतलब, अम, ये इंसान वो था जो आपके फ्रेंड को डेट कर रहा था, फिर आपको डेट किया, तो अब आपका फ्रेंड जो है वो JEALOUS है, या लड़की वो JEALOUS है, या आपके फ्रेंड्स की वजह से रिलेशनशिप ख़त्म हो गया, मतलब फ्रेंड्स इन्वॉल्व है यहाँ पे, कुछ चक्कर चल रहा है यहाँ पे फ्रेंड्स का और थर्ड पार्टी सिचुएशन। लेकिन ये लव का अफेयर है और कुछ लोगों के लिए ये डेफिनेटली स्टडी से रिलेटेड है। ऐसा इंसान जो आपकी स्टडी से JEALOUS है, या वो इंसान जिस जो, अम, जिसको लगता है कि आप मुल्क से बाहर चले गए इतनी एजुकेशन करके, इतनी स्टडी करके, या ये इंसान मुल्क से बाहर है, ठीक है, लेकिन वो फिर भी आपको देख रहा है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, मतलब इस तरह यहाँ पे कंपटीशन जो लग रहा है स्टडी का और लव का। लव का, लव का है तो पॉजेसिव है ये इंसान, आपका एक्स हो सकता है जिससे बिल्कुल आपने बातचीत करना बंद कर दिया है, और इस इंसान को लगता है कि अब आप किसके साथ हो और किससे डेट कर रहे हो, क्योंकि आपने रिजेक्ट कर दी इसकी ऑफ़र या इसने आपकी की थी, तो इस इंसान को रिग्रेट भी हो सकता है कि इसने आपकी ऑफ़र क्यों रिजेक्ट की। तो अब इस इंसान को लगता है कि आप खुश हो लाइफ में, आप मूव ऑन कर रहे हो, आप लकी हो, आपको तो कोई भी मिल जाएगा, या आप किसी और के साथ हो ऑलरेडी, वो अभी तक सिंगल हैं, मतलब इस तरह की फीलिंग। लेट्स सी कौन है ये इंसान।
We have number 26. Wow, great fortune. So 26, 26. आ, इस इंसान को आप जानते हो, बहुत अच्छे तरीके से जानते हो इस इंसान को। ग्रेट फॉर्चून, ये इंसान बहुत लकी है, इसके पास पैसा है, गुड लक है, अबंडेंस है। ये इंसान ट्रैवल भी बहुत करता है, ठीक है, वर्क के लिहाज से या पैसे के लिहाज से या स्टडी के लिहाज से ये इंसान ट्रैवल बहुत करता है। सो या 26, 26, आप दोनों ही में भी 26 ईयर ओल्ड हो, या ये इंसान 24 या 26, 26, 26, आप दोनों ही एक दूसरे को मिरर कर रहे हो। मतलब जो इंसान आपके दिमाग में है ना, ये वो इंसान है। जिस इंसान के बारे में आप सोचते हो वो भी आपके बारे में वैसा सोचता है। जिस इंसान के बारे में मतलब आप किसी को पसंद करते हो तो ये वो भी इंसान हो सकता है। मुझे लगता है आप दोनों ही एक दूसरे पे आंखें रखे हुए हो, आप दोनों एक दूसरे के ऊपर आइज़ रखे हुए हो। ये इंसान जेलस है आपकी वजह से या evil eye रखा हुआ है क्योंकि इस इंसान की ग्रेट फॉर्चून है या आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, गुड लक है, ग्रेट फॉर्चून है, आप लकी हो, या ये इंसान लकी है, लेकिन ये आपके बारे में है। इस इंसान को लगता है आप बहुत लकी हो। We have house number 20। So ये इंसान आपके घर का इंसान हो सकता है या आपके घर आ चुका है, आप मिल चुके हो इस इंसान को घर में, या आपके घर के करीब था, आपका नेबर भी हो सकता है। We have message, या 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 डेफिनेटली मुझे लगता है कि ये वो इंसान है जिसको, जिसकी आपने मैसेजेस पे बात की थी, या आपने इसको डेफिनेटली आपने मैसेजेस पे बात की है इस इंसान से। ये किसी तरह का कॉन्ट्रैक्ट था, आप दोनों ने प्रोजेक्ट इकट्ठे किया था, स्टडी इकट्ठे की थी, you know, आप लोगों ने स्टडी इकट्ठे की थी एक ही सेम हाउस में या ट्यूशन जैसे, you know like study, या आप दोनों ने ट्रैवल इकट्ठे किया था, कुछ इस तरह की job. We also have great fortune. तो ये, ये इंसान जेलस है कि आपके पास इतनी लक है, आपके पास पैसा है, या आपके हेटर्स हैं, वो नहीं चाहते कि आप, आप सीक्रेट्स जानना चाहते हैं आपके इतनी सक्सेस का। ये घर के लोग भी हो सकते हैं, आपके फैमिली के लोग भी हो सकते हैं, या जैसे रिलेटिव्स होते हैं ना, रिश्तेदार, नेवले, ये वो हैं जो चाहते, आपको देखना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में क्या है, या आप ये लोग सस्पेक्ट्स हैं, आप पे नज़र रखे हुए हैं कि आपकी शादी क्या होगी, किसके साथ अफेयर चल रहा है, लड़की का लड़के का अफेयर किसके साथ चल रहा है, हम भी तो बोलें देखें, हम भी तो देखें छोरी छोरा, फिर आपके बारे में गॉसिप्स फैलाएंगे, ठीक है, मतलब इस तरह के लोग हैं ये relatives. We have the message. काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे लगता है कि इस इंसान ने आपको मैसेज किया है ऑलरेडी, आपकी मैसेज पे बात होती है इस इंसान से, या आपको बहुत जल्द मैसेज रिसीव होगा इस इंसान की तरफ से। Let's see कौन है ये इंसान, क्यों कर रहा है ये। थ्री ऑफ वांड्स, हाँ ये इंसान आपसे दूर है, एरीज लियो सैज। ये इंसान यहाँ का नहीं है जहाँ आप रहते हो, ठीक है, ये इंसान आपसे दूर है, ट्रैवल इन्वॉल्व है। ये इंसान डेफिनेटली आप पे नज़र रखे हुए है, बिल्कुल नज़र रखे हुए है ये इंसान। इस इंसान, ये इंसान, इंसान आप पे हमेशा नज़र रखे हुए है, चाहे वर्क वाली सिचुएशन है, चाहे आपके घर वाली जगह है, इस इंसान की आंखें हमेशा आप पे होती हैं कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है।
आपको इतनी गुड लक कैसे मिल गई? आपकी स्टडी में क्या चल रहा है? आपकी लाइफ में क्या चल रहा है? आम, आप किसके साथ चैट कर रहे हो? कौन है आपका लवर? मतलब इस तरह की एनर्जीज है ये। We have king of pentacles, okay. तो ये इंसान टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन हो सकता है। काफ़ी सारे लोगों के लिए ये आपका, आपका यू नो क्लासमेट या आपका जिसके साथ आप वर्क करते हो कुलीग हो सकता है, या आपका बॉस भी हो सकता है। With the king of pentacles. इस इंसान के पास ख़ुद भी पैसा है, लेकिन ये इंसान डेफिनेटली आपकी जो चीज़ें आपके पास हैं उसकी वजह से जेलस है कि आपके पास क्या है। या आप किसी को डेट कर रहे हो, ये इंसान आपको डेट करना चाहता है और आपने रिजेक्ट किया इस इंसान को। हम्म, ये वो इंसान भी हो सकता है जो आप में इंटरेस्टेड है लेकिन आप उसमें इंटरेस्टेड नहीं हो। इसने मैसेज किया था, आपने जवाब नहीं दिया, लेकिन आप ऑलरेडी अपने लवर के साथ हो तो इस इंसान को अच्छा नहीं लग रहा। ये इंसान चाहता है कि आप अपने इस पार्टनर को छोड़ दो और उसके पास आओ। नाइट ऑफ कप्स, या ये लव का मामला है बेटा, ये लव का नाइट ऑफ कप्स। काफ़ी सारे लोगों के लिए लव का मामला है। Knight of cups, Pisces, Cancer, Scorpio. आप दोनों में एज गैप हो सकता है। इस इंसान ने आपको लव ऑफर किया था या आपने इसको, लेकिन किसी ने रिजेक्ट किया यहाँ पे, आपने या इसने। मैसेज पे बात होती थी आपकी। अब इस इंसान को जेलसी है कि आप, ये इंसान बहुत जेलस है आप पे कि आप, आप किसके साथ हो, उसके पास क्यों नहीं हो। इस इंसान को ये जेलसी है, ठीक है। और इस इंसान को ये लगता है कि इस इंसान के पास घर भी है, पैसा भी है आपके पास या इस इंसान के पास, लेकिन आप उसके पास क्यों नहीं आओ। नाइट ऑफ कप्स, आप उसके पास क्यों नहीं हो। ये किसी तरह का प्रपोजल है या कॉन्ट्रैक्ट है जो आप, आपने इकट्ठे किया था या इस इंसान ने ऑफ़र किया था आपको। डेफिनेटली मुझे लव का अफेयर लग रहा है, यहाँ पे अफेयर लग रहा है। इस इंसान ने आपको प्रपोज किया था, या आपका कुलीग या वर्क वाली जगह भी हो सकती है या स्टडी वाली जगह पे जहाँ पे इस इंसान ने आपको इंटरेस्ट दिखाया लेकिन आपने नहीं बोला, या इस, या आपने बोला तो इस इंसान ने रिजेक्ट किया। तो ये इंसान अब जेलस है कि आपने उससे बातचीत करना बंद क्यों कर दिया, ठीक है, क्यों, तो किसके साथ हो आप, क्या चल रहा है आपकी लाइफ में। टेन ऑफ पेंटिकल्स, ओके, ये फैमिली वाला मैटर भी हो सकता है। काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि ये आपका एक, अगर आपका एक्स हस्बैंड या वाइफ है तो ये डाइवोर्स, आप डाइवोर्स हो गई है आपकी, तो ये इंसान आप पे नज़र रखे हुए है, ये जेलस है इंसान, ठीक है। We also have ten of pentacles, तो फैमिली का बंदा हो सकता है, या ये इंसान मैरिड भी हो सकता है। वाओ, सो ये इंसान मैरिड भी हो सकता है। King of pentacles and ten of pentacles, ये मैरिड है लेकिन आप सिंगल हो और इसने आपको प्रपोज किया तो आपने रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। इस इंसान के पास पैसा हो सकता है या ये चाहता है कि आपके पैसे को लिया जाए आपको प्रपोज करके, तो इस इंसान की नीयत ठीक नहीं है। अगर आपकी प्रॉपर्टी है या आपके पास पैसा है या आपकी प्रॉपर्टी है, कोई लैंड है, तो ये इंसान चाहता है कि आपको आपके घर ये प्रपोजल भेज के, ये मैसेज भेज के आपको, तो आपका हस्बैंड या वाइफ बन के तो ये सारी चीज़ें उनको मिल जाएंगी। हम्म, सो ये वो इंसान है जिस जिसका आपने ऑफ़र रिजेक्ट किया या प्रपोजल रिजेक्ट किया। ये वो इंसान है जिसने आपके घर रिश्ता भेजा। House ten of pentacles family के बंदे भी हो सकते हैं, रिलेटिव्स भी हो सकते हैं जो ने जो आपके साथ रिश्ता करना चाहते हैं लेकिन आप इंटरेस्टेड नहीं हो, ठीक है। लेकिन ये फैमिली के वो लोग भी हो सकते हैं जो ये जानना चाहते हैं कि आप किसका रिश्ता एक्सेप्ट करोगे, क्योंकि वो जानना चाहते हैं आपकी लाइफ के बारे में ताकि गॉसिप कर सकें। उनकी नज़र है आप पे, ठीक है। मेल हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकती है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स, ठीक है। लेकिन काफ़ी सारे लोगों के लिए अगर आप ऑलरेडी किसी के साथ लव में हो या डेट कर रहे हो, इस इंसान को पसंद नहीं है। ये इंसान चाहता है कि आप उसको छोड़ के इसको एक्सेप्ट करो, ठीक है, क्योंकि ये आपको पैसा भी देगा, घर भी देगा अगर इस इंसान के पास है, या ये इंसान आपको बाहर भी लेके जाएगा, ठीक है, या आप इसको ट्रिप पे मिले थे कहीं पहले ही, तो ये इंसान चाहता है कि आप इसको एक्सेप्ट करो। ये इसलिए जेलस है इंसान और आप पे नज़र रखे हुए है। इस इंसान को बहुत जेलस है, ये इंसान पॉजेसिव है, स्कॉर्पियो हो सकता है, वाटर साइन हो सकता है, Pisces, Cancer, Scorpio, we have fire, we have earth energy, कोई भी साइन हो सकता है, लेकिन यहाँ पे ये वाले साइन मौजूद हैं। तो ये फैमिली से हो सकता है, ठीक है, आपकी अपनी फैमिली से हो सकता है, या आपका एक्स हस्बैंड या वाइफ भी हो सकता है जिसके साथ आप बिल्कुल भी अब रहते नहीं हो, छोड़ दिया आपने इनको, उन्होंने आपको, ठीक है। और काफ़ी सारे लोगों के लिए ये आपके फैमिली के लोग हो सकते हैं जिन्होंने प्रपोजल आपके घर भेजा। मैं दोबारा रिपीट नहीं करना चाहती, लेकिन कंपटीशन भी हो सकता है आप लोगों के दरमियान में, क्योंकि स्टडी है, एजुकेशन है, पैसा है। तो ये इंसान इसलिए भी जेलस है कि आपके पास ये पैसा कहाँ से आ रहा है, या आपकी प्रॉपर्टी कहाँ से आ रही है, आप क्या कमा रहे हो, आपका क्या बिजनेस है, ठीक है। तो ग्रेट फॉर्चून, क्योंकि ये इंसान देखता है कि आप बहुत गुड लक हो, आप, आप एक लकी पर्सन हो, तो अगर आपके साथ शादी की जाए तो हो सकता है कि आपके साथ इनका फ्यूचर बन जाएगा, इस इंसान का फ्यूचर बन जाएगा, ठीक है। और अगर आप कहीं बाहर रहते हो तो ये इंसान डेफिनेटली आपकी तरफ, जैसे वो कहते हैं ना ग्रीन कार्ड लेना, तो आपके साथ शादी करके इस इंसान को ग्रीन कार्ड मिल जाएगा या कुछ इस तरह, अगर आप बाहर रहते हो तो, ठीक है। तो इस इंसान का प्लान है एक, लेकिन आपने रिजेक्ट कर दिया इसकी ऑफ़र, या इस इंसान को डर है कि आप रिजेक्ट कर दोगे, लेकिन बहुत जल्द मैसेज रिसीव करोगे या इस इंसान ने आपको ऑलरेडी मैसेज किया है, ठीक है। So this is your reading, like share and subscribe. I will see you in next video. Bye.